जामनगर के सभी निवासियों, मैं आपका कलेक्टर आपको एक अगत्त की सूचना देने जा रहा हूँ आज जामनगर जिल्ने में प्रथम केस कोविड-19 का पॉजिटीव आया है यह एक 14 महीने का बावबट है इसका मतलब है कि इसे जोगी चेपी रोग लगी है यह संक्रमित रोग इसके माता, पिता, आजू-आजू, पडोसी कि अथ्वा कोई पॉण जगर जहां पर यह गया होगा वहां से इसको लगी है मेरी आप सभी वो बिनती है कि क्रिपा करके आप लोग घर पे रहें आप देख सकते हैं कि यह 14 महीने का बाड़क बहुत ही गंभीर परिस्तिति में अभी जी रहा है अभी विंटिलेटर पर है और आगे इसकी तवियत कैसी होगी इसके लिए सभी पूरी जाम नगर के सभी जंता इसके पास्ट रिकवरी के लिए हम लोग प्रे करते हैं कि आप अभी मीडिया के मद्यम से आप सभी को पता चल गया हुआ कि यह केस दरेड़ विस्तार का है दरेड़ मिस्तार में बहुत सारे हमारे हिंदी भर्षी मजदूर और सह कर्मी रहते हैं मेरी आप सबसे बिनंती है कि इस बाड़क या इसके पिता माता-पिता के साथ आपको पूरी कर सकें इस बीमारी को छिपाने से इसका कोई निवारण नहीं हो सकता है और यह सायद किसी को हो जाए तो अभी वा बिल्कुल स्वस्त भी दिख रहा होगा और स्वस्त दिखने के कारण से उसको यह लग रहा होगा कि मेरा संपर्क तो हुआ था लेकिन मैं त उसके संक्रमित बालक के साथ अगर आपका कोई भी संपर्क हुआ हो तो अगले 14-15 दिनों के बाद भी हो सकता है कि आप में कोई प्रथम सिंटम्स हो जैसे सर्दी, खांसी, छी, काना यह सब हो सकती है इसलिए समय बहुत important है आप जितनी जल्दी से proactively आप आगे आ करके और बताएंगे उतनी जल्दी हम आपका इलाज सरू कर सकते हैं इसलिए आपका सहयोग और सहयकार यही एक इलाज करने के लिए हमारे पास साधन है आप कृपा करके हमारे जी-जी-जी हेलप लाइन जो है गुरु गोविन सिंग जेनरल हास्पिटल की जो एक हेलप लाइन है इ कोई भी बाहर नहीं आ सकता है कोई भी अंदर जा नहीं सकता है इसलिए जिसको भी जरूत हो मेडिकल सुविधा के अलावा किसी भी चीज के लिए आप बाहर घर से ना निकले आप जितना घर में रहेंगे उतने सलामत रहेंगे धन्यवाद